हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक doll cake की रेसिपी लेकर आई हूँ, लेकिन हाँ, ये जो doll cake है वो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग इस doll cake को बनाएंगे विदाउट एनी नोज़ल और डेकोरेटिंग टूल। अगर आप नए हैं, बिगनर्स हैं, आपके पास cake डेकोरेट करने का सामान नहीं है, तो बिना नोज़ल के आप इस तरह का खूबसूरत सा cake घर पर ही बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी जल्दी से शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है, पसंद आता है ना, तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये doll cake बनाने के लिए गाइस सबसे पहले आपको इस तरह का एक स्पॉन्ज तैयार करना होगा। तो मैंने इसे विदाउट टिन बनाया है, क्योंकि doll cake बनाने के लिए अलग से cake मोल्ड मिलते हैं। तो हमने इसे इस तरह की एक स्टील के डब्बे में बनाया है। देख लीजिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हमारा ये स्पॉन्ज यहाँ पर बनकर तैयार है। ये स्पॉन्ज तैयार करने के लिए मैंने सिर्फ डेढ़ कप प्रीमिक्स ले लिया था। उसमें दो से तीन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालकर थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर मैंने cake का बैटर तैयार किया है और उसे बस ग्रीस किए हुए तेल से ग्रीस किए हुए डब्बे में इस तरह से bake किया है कुकर में लो फ्लेम पर 35 से 40 मिनट तक। आप मेरी कई सारी रेसिपीज़ में स्पॉन्ज किस तरह से तैयार करना है ये वीडियो देख सकते हैं गाइस। ये हमारा वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो, इसीलिए मैंने यहाँ पर स्पॉन्ज की रेसिपी कट कर दी है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वो लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर से आप ये इस तरह का स्पॉन्ज आराम से बना सकते हैं। सिर्फ आपको ध्यान इस बात का रखना है कि आपको जो cake टिन या स्टील का डब्बा लेना है cake bake करने के लिए, वो थोड़ा सा हाइटेड लेना है। तो चलिए यहाँ पर cake के लेयर्स भी मैंने कट कर दिए हैं। चार लेयर्स में हमने इसे कट किया है। अब इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले वाली लेयर मैंने नीचे रख दी है। इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा शुगर सिरप लगा देंगे, इससे हमारा cake ज़्यादा टाइम तक सॉफ्ट और मॉइस्ट रहेगा। शुगर सिरप बनाने के लिए दो चम्मच चीनी और एक चौथाई कप पानी आप मिला सकते हैं और उसमें थोड़ा सा एसेंस भी डाल सकते हैं। Whipped cream लगा लेंगे, इसकी रेसिपी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सेम उसी तरह से मैंने दूसरी लेयर भी इसके ऊपर रख दी है। और हाँ, यहाँ पर अगर आप अलग किसी फ्लेवर का cake बना रहे हैं, जैसे कि Pineapple, स्ट्रॉबेरी या चॉकलेट फ्लेवर का cake भी बना रहे हैं, तो आपको सिर्फ स्पॉन्ज chocolate cake का बनाना होगा। और ये जो क्रीम लगाई है उसके ऊपर आपको उस तरह का क्रश लगाना होगा। अगर आप Pineapple cake बना रहे हैं तो आप Pineapple क्रश इस क्रीम के ऊपर लगा सकते हैं लेयर्स में। हाँ, अगर आपको यहाँ पर doll cake की हाइट अच्छी चाहिए गाइस, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लेयर्स कट करके इस तरह से रख सकते हैं। ज़्यादा लेयर्स होने की वजह से आपके cake को हाइट बहुत ही अच्छी तरीके से मिलती है। तो हमने यहाँ पर चार लेयर्स बनाई थी, तो सबसे लास्ट वाली ऊपर की लेयर मैं इसके ऊपर रख देती हूँ। हम लोग आज यहाँ पर प्लेन वनीला cake बना रहे हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर किसी भी तरह का क्रश वगैरह यूज़ नहीं किया है। ऊपर से जो डोम शेप आया था उसे मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है, अंदर से शुगर सिरप डाल दिया है, थोड़ी सी whipped cream भी लगा ली है।
और फिर से हमें ऊपर वो जो डोम शेप है उसे भी रखना है। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक doll ले ली है गाइस। ये बच्चों के खिलौने में से एक doll है। अगर आप चाहें तो अलग से doll cake बनाने के लिए स्टिक वाली doll भी मिलती है, वो भी खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसे इस तरह से cake में फंसा कर इसकी हाइट चेक करनी है। देख लीजिए एकदम परफेक्ट आ रही है। doll इसमें से बाहर मैंने निकाल दी है। अब हम लोग यहाँ पर जो cake है उसे पूरी तरह से whipped cream से कवर कर लेंगे और इसकी icing कर लेंगे। तो यहाँ पर पाइपिंग बैग से ही मैं इसे कर रही हूँ, बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। इस तरह से जहाँ पर भी गैप्स दिख रहे हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा whipped cream लगाते हुए सारे गैप्स आपको इस तरह से भरने हैं whipped cream से, ताकि इसे एकदम प्लेन फिनिश लुक मिले। तो यहाँ पर पैलेट की हेल्प से मैं इसे प्लेन कर देती हूँ देती हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से एक स्मूथर का इस्तेमाल करते हुए आपको इसे प्लेन बनाना है। तो cake icing होने के बाद 15 से 20 मिनट तक आपको इसे फ्रिज में रखना है। तो 15 से 20 मिनट के बाद हमारा cake अच्छी तरह से सेट हो चुका है। ये जो doll है ये भी मैंने इसमें फंसा दी है, देख सकते हैं यहाँ पर। अब चलिए डेकोरेशन की तैयारी कर लेते हैं। तो आज का जो cake है गाइस वो ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि हम लोग आज इसे विदाउट नोज़ल बनाएंगे। इसे हम लोग सिर्फ पाइपिंग बैग से ही डेकोरेट करेंगे, किसी भी नोज़ल का हम लोग यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। तो आपको पाइपिंग बैग किस तरह से कट करनी है वो यहाँ पर दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर पेपर की एक पाइपिंग बैग मैंने तैयार कर ली है, उसे कट करके दिखाती हूँ। इस तरह से वी शेप में आपको इसे कट करना है। तो cake डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर पहले से ही whipped cream तैयार करके रखी है। देख लीजिए एकदम अच्छे से स्टिप पिक्स वाली क्रीम आपको यहाँ पर तैयार करनी है। और हाँ, अगर आपको जिस भी तरह का यहाँ पर doll का फ्रॉक बनाना है, ड्रेस बनाना है, उस तरह का कलर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो जो हमने we cut में पाइपिंग बैग कट कर ली थी, उसी पाइपिंग बैग में मैंने ये whipped cream भर दी है। तो अब आपको इससे डिज़ाइन कैसे बनानी है वो भी दिखाती हूँ। तो आपको बस इस तरह के लीव्स बनाने हैं, देख लीजिए नीचे की ओर खींचते हुए, और थोड़ा सा आपको पाइपिंग बैग को शेक करना है, तब इस तरह की डिज़ाइन बन जाती है। जब भी हम लोग फ्लावर्स वगैरह बनाते हैं उसके साथ में लीव्स कैसे बनाते हैं, सेम उसी तरह का आपको ये डिज़ाइन बनानी है। तो यहाँ पर नीचे की बॉर्डर तो बनकर तैयार है। अब हम लोग ऊपर पूरे फ्रॉक के ऊपर या ड्रेस के ऊपर सेम इसी तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। देख लीजिए एकदम लो स्पीड में मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। बस इस तरह से हाथ को थोड़ा सा आपको शेक करना है और नीचे की ओर पाइप करना है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत से ये डिज़ाइन बन जाती है और बिना नोज़ल के हम लोग इसे बना रहे हैं। और हाँ, जब भी आप इस क्रीम में कलर मिलाएंगे तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो चलिए इसी तरह से मैं ये सारी डिज़ाइन बना तो देख सकते हैं गाइज यहाँ पर हमारी जो doll है उसके नीचे की फ्रॉक की साइड तैयार है। अब हम लोग ऊपर की तरफ भी इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे।
मुझे यहाँ पर याद नहीं था कि हमें नोज़ल का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ये जो मेरी पाइपिंग बैग है वो पहले से ही तैयार थी। आप चाहे तो यहाँ पर सिर्फ पाइपिंग बैग को एक नीचे कट लगाकर इस तरह की डिज़ाइन बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर नोज़ल का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। नहीं तो आप यहाँ पर नीचे की साइड में हमने जिस तरह से डिज़ाइन बनाई है सेम उसी तरह से ऊपर की तरफ भी बना सकते हैं बिना नोज़ल के। तो देख लीजिए वाइट कलर में भी ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत हमारी doll लग रही है। तो यहाँ पर इस doll का जो फ्रॉक है, ड्रेस है, उसे कलर करने के लिए मैं इस तरह के जो स्प्रे कलर मिलते हैं उसका यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत ही आसानी से हो जाता है गाइस, क्योंकि हर बार क्रीम को कलर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये एकदम सिंपल ट्रिक है। अगर आपके पास ये कलर नहीं है तो आप जब whipped cream बना रहे होते हैं तो उसी में ही कलर ऐड कर सक-, सकते हैं। सिर्फ वहाँ पर आपको जेल फूड कलर का इस्तेमाल करना होगा। तो यहाँ पर ये स्प्रे कलर मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। ऊपर की तरफ हम लोग अलग कलर से इसे डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर इस doll का जो ड्रेस है इसे और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए मैं इसके ऊपर इस तरह से rose flowers लगा देती हूँ। ये whipped cream से ही मैंने बनाए हैं और वो भी बिना नोज़ल के, सिर्फ पाइपिंग बैग से ही हमने ये फ्लावर्स बनाए हैं। इसका वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इस तरह के बिना नोज़ल वाले ये खूबसूरत से फ्लावर्स बना सकते हैं। तो doll के ड्रेस का जो ऊपर का हिस्सा है उसे मैं इस तरह से पिंक कलर से कवर कर देती हूँ। अलग-अलग तरीके की whipped cream बनाना थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस हो जाता है, तो यहाँ पर एकदम ये शॉर्टकट मैंने यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये doll cake बनकर बिल्कुल तैयार है और बहुत ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा है। बहुत सारी ट्रिक्स और शॉर्टकट्स के साथ हमने ये वीडियो तैयार किया है गाइस। आपके साथ मैंने बहुत सारी ट्रिक्स इसमें शेयर की है। तो एक बार इस तरह से बनी हुई doll cake की रेसिपी ज़रूर घर पर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अच्छी लगी है, हमेशा की तरह पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में जो बेल बटन या घंटी का बटन है ना उसे भी ज़रूर दबा दीजिए। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नई वीडियो के साथ नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching guys, take care.